हाय गाइस, कैसे हैं आप? मैं हूं मोनिका और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Cook with Monika. तो आज मैं बड़ी यूनिक रेसिपी लेके आई हूं आपके लिए। सर्दियों में हम पालक खूब खाते हैं, पालक पनीर, आलू पालक, छोले पालक। छोले पालक क्या आपने पहले बनाया है छोले पालक? जी आज आपके लिए बहुत ही अच्छी रेसिपी लेके आई हूँ। काले चने और पालक की कॉम्बिनेशन की ये सब्ज़ी बहुत ही लजीज और इतनी ज़्यादा टेस्टी होती है ना, आप खाएंगे तो पता चलेगा। स्वाद तो है ही, सेहत से भरपूर भी है। तो चलिए हम बना रहे हैं काला चना पालक। इसके लिए मैंने काले चने लिए हैं, इन्हें चार घंटे से मैंने भिगो कर रखा हुआ था। ये एक कप चने हैं। चनों को दोस्तों हम बहुत अच्छे से पकाएंगे। पकाने के लिए प्रेशर कुकर में हम इन्हें कुक करेंगे। भीगे हुए चनों में मैंने पानी ऐड किया है। आप इतना पानी डालिए कि चने एक से दो इंच तक पानी में डूब जाएं। देखिए पानी एक डेढ़ इंच ही नज़र आ रहा है चनों के ऊपर, इतना पानी ही डालिए। चने खूब अच्छे सोख हुए हैं, इसलिए ज़्यादा पानी नहीं सोखेंगे, तो हमने कम आंच पर वैसे भी पकाना है। एक चम्मच नमक ऐड किया है। कुकर की गैस भी जला दी। अब ढक्कन लगा देते हैं। अब हम चनों को गलने तक पकाएंगे। आप पहले तेज़ आंच पर पकाइए, दो से चार मिनट सीटी दिलाइए अच्छे से, खूब अच्छे से। फिर आधा घंटा इन्हें कम आंच पर रखिए। देखिए प्रेशर कुकर में प्रेशर बन गया है और तीन से चार सीटियाँ आ गई हैं। अब मैं आंच को कम कर रही हूँ और आधे घंटे तक चनों को मैं कम आंच पर पकने दूंगी। बीस से तीस मिनट तक इन्हें पकने दीजिए। पिछले तीस मिनट से चने कम आंच पर पक रहे थे, गैस बंद कर दी है और प्रेशर कुकर का देखिए मैं ढक्कन अड़ा कर देख रही हूँ चने गले हैं कि नहीं। देखिए चने का दाना बहुत अच्छे से मैश हो रहा है, अच्छे से पक गए हैं, उनमें हल्का पानी है। अगर आपसे पानी ज़्यादा पड़ गया तो भी कोई बात नहीं। देखिए चने हमारे गल गए हैं। इन्हें मैं एक बॉल में निकाल लूँगी क्योंकि सब्ज़ी को मैं प्रेशर कुकर में ही बनाऊँगी अभी। चनों को उबाल कर आप एक बॉल में निकाल लीजिए, ढककर रख लीजिए। दोस्तों हम चना पालक बना रहे हैं तो पालक भी हमें चाहिए, तो पालक को भी आप काट कर धो लीजिए। पालक के पत्तों को मैंने साफ़ कर लिया, थोड़ी थोड़ी डंडियों के साथ मैंने इन्हें धोकर अच्छे से उबाल लिया है। दस मिनट भी आप उबालेंगे काफ़ी है, तो उबाल कर इसे एक तरफ रख लीजिए। साथ ही दोस्तों मसाले के लिए हमें थोड़े से प्याज चाहिए। देखिए तीन छोटे प्याज हैं, थोड़ा अदरक है, थोड़ा लहसुन लिया है। खूब अच्छे से हम मसाला बनाएंगे, उसमें चना पालक पकाएंगे। तीन टमाटर भी चाहिए होंगे। हम सभी मसालों को पीस कर इस्तेमाल करेंगे, तो पहले लहसुन प्याज अदरक पीसेंगे और बाद में टमाटर पीसेंगे। हम सब्ज़ी बनाने की शुरुआत कर रहे हैं, तो सबसे पहले मैं लहसुन प्याज अदरक पीस रही हूँ। दोस्तों मैं साथ में थोड़ा जीरा भी डालूंगी, तो आप जीरा भी साथ में डाल दीजिए और पीस लीजिए, भी तड़के में पक जाएगा और मुंह में नहीं आएगा। तो एक टीस्पून जीरा ऐड कीजिए और बिना पानी ऐड कीजिए आप इसे पीस लीजिए। देखिए मैंने पानी नहीं ऐड किया, अगर आपकी मिक्सी में पानी ऐड करना पड़ेगा तो आप थोड़ा एक दो चम्मच पानी ही डालिए। तो प्रेशर कुकर में सब्ज़ी पका रही हूँ, आप कढ़ाई में भी पका सकते हैं। तो मैंने अभी तेल ऐड किया है प्रेशर कुकर में, दो से तीन चम्मच तेल डालिए और इसमें हम पिसा हुआ अपना लहसुन प्याज अदरक जो हमने रखा है, साथ में थोड़ा जीरा थोड़ा ऐड कर रहे हैं। हम इसे भून लेंगे, हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, हमने बस दो से चार मिनट इसे पका लेना है ताकि प्याज का जो कच्चापन है वो चला जाए। और मसाले को बस आप थोड़ा चलाइए क्योंकि अदरक ऐड किया है तो ये चिपकने लगता है।
अब मैं मसाले को भून रही हूँ और साथ ही दोस्तों हम टमाटर भी हमने पीस कर इसे ऐड करें तो एक तरफ़ मसाला पक रहा है, मैं साथ में टमाटर पीस लेती हूँ। आप तीन छोटे टमाटर लीजिए, अच्छे से पके हुए हों और उन्हें भी मिक्सी में पीस लीजिए। और तड़का भी दो से चार मिनट में अच्छे से पक गया है, हमें ज़्यादा नहीं पकाना। अब मैं इसमें साथ ही जो हमने मिक्सी में टमाटर पीसे वो ऐड कर देती हूँ। हम सीजनिंग करेंगे मसाले की। टमाटर ऐड करने के बाद मैंने मिर्च डाली है, टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्च डाली है, हल्दी थोड़ी सी डाली है और नमक भी टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिए। अब टमाटर पकाएँगे, साथ ही मसाले भी पक जाएँगे। मैं इसमें दो से तीन टीस्पून ऐड करूँगी धनिया पाउडर। पालक का और धनिया पाउडर का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है, इससे पालक में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। टमाटर हम भून रहे हैं, साथ ही काले चने भी ऐड कर रहे हैं और जो पानी चनों में बचा है वो भी आप डाल दीजिए सब्ज़ी में ताकि फ्लेवर अच्छा रहे। चनों में जितना पानी आप डाल दीजिए, बस आप सुखा लीजिएगा या सब्ज़ी आप जितनी गाढ़ी रखना चाहते हैं उतना रखिए। अब मैं चनों को 10 मिनट तक तेज़ आंच पर भून लेती हूँ। चने दोस्तों मैं तेज़ आंच पर भून रही हूँ, साथ ही मैं पालक को भी पीस लेती हूँ। पालक को एक अच्छे से स्मूथ प्यूरी बना लीजिए ताकि हमारी जो सब्ज़ी है बहुत ही अच्छी स्मूथ और क्रीमी बने। तो देखिए पालक डालने से पहले मैंने चनों को खूब अच्छे से भून लिया है। आप पाँच से सात मिनट तेज़ आंच पर भून लेंगे, इससे क्या है फ्लेवर अच्छा आएगा, चने बहुत अच्छे और डिलीशियस हो जाएंगे। और देखिए हमारी पालक भी बहुत अच्छे से पीस ली है मैंने, उसे भी ऐड कर दिया। पालक को ऐड करने के बाद देखिए कितना अच्छा कलर आ गया। हमारी जो ग्रेवी बनेगी सब्ज़ी की, वो पालक की ग्रेवी बनेगी जो कि बहुत डिलीशियस होगी। तो देखिए पालक को खूब अच्छे से मिक्स कीजिए। जब हम पालक पकाते हैं जनरली हम पर छींटे पड़ते हैं, तो मैं इसलिए प्रेशर कुकर में इसे दम दूंगी ताकि पालक के अंदर चने का फ्लेवर आ जाए, पालक की जो ग्रेवी है बहुत डिलीशियस हो जाए और जो हमारी सब्ज़ी है ये पालक चने की खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी हो जाए। देखिए हमारी सब्ज़ी गर्म है, हम जैसे ही कुकर का ढक्कन लगाएंगे आंच को कम कर देंगे और 10 मिनट तक, क्योंकि चने हमारे गले में, पालक हमारी पकी हुई है, सब मसाले पके हुए हैं, बस हमने दम देना है 10 मिनट। 10 मिनट दम देंगे, हमारी सब्ज़ी रेडी हो जाएगी। तो 10 मिनट से हमारी चने की सब्ज़ी पक रही थी, पालक चना, तो मैं ढक्कन हटा लेती हूँ गैस बंद करने के बाद। देखते हैं सब्ज़ी कैसी बनी है। देखिए बहुत अच्छे से पकी हुई लग रही है, आप देख सकते हैं जहाँ जहाँ किनारों पर तेल भी आ गया है। हमारी पालक चना जो है बहुत ही डिलीशियस लग रहा है और खूब अच्छे से पक गया है। गर्मा गर्म सब्ज़ी में थोड़ा सा गरम मसाला डाल रहे हैं, आधा टीस्पून। और साथ ही दोस्तों अगर आपके पास हरा धनिया रखे तो वो भी ऐड कर दीजिए, इससे भी स्वाद बढ़ जाता है। हरा धनिया नहीं है तो उसके बिना भी सब्ज़ी उतनी ही स्वाद लगेगी। खूब अच्छे से मिक्स कीजिए। गर्मा गर्म पालक की सब्ज़ी हमारी पालक चना रेडी हो गया है। टेस्टी तो है ही, हेल्दी भी डिश है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इसे गर्मा गर्म सर्व करते हैं। तो देखिए गर्मा गर्म सब्ज़ी मैं सर्व कर रही हूँ। आपको कुछ अच्छा खाने का मन है तो ये बहुत ही अच्छी ऑप्शन है, हेल्दी ऑप्शन है। तो गर्मा गर्म सब्ज़ी को सर्व कीजिए।
ऊपर से डालिए देसी घी या देसी घी या वाइट बटर कुछ भी ऐड कीजिए। तो लीजिए दोस्तों गर्मा गर्म चना पालक बन के रेडी हो गया है। बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है दोस्तों। आप ये ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी। टेस्ट भी और हेल्थ भी दोनों का कॉम्बिनेशन है। जो लोग मटन पालक पसंद करते हैं ना, उन्हें पालक में मटन का टेस्ट आएगा। ये बहुत ही अच्छी और यूनिक रेसिपी है। मैं तो ये चपाती तंदूरी रोटी के साथ ये रेसिपी पसंद करती हूँ, लेकिन राइस के साथ भी इसे खाने में बहुत मज़ा आता है। तो मैंने गर्मा गर्म चावल बना लिए, उसके साथ ये चना पालक का मज़े से टेस्ट करने वाली हूँ। आपके मुंह में पानी आ रहा है ना, देर ना कीजिए, पालक खरीदिए और आज ये रेसिपी ट्राई कीजिए। आपसे फिर मिलूंगी नई रेसिपीज़ के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।